तो वहीं बतादे की लखनों से बड़ी खबर सामने आ रही है जहां इंद्रा नगर थाना शेत्र में एक ज्वेलर्स की दुकान में चोरी हो गई बतादे की ज्वेलर्स की दुकान का शटर काट कर पंद्र लाख की चोरी की गई वहीं बतादे की दुकान के मालिक का कहना है कि चोरों ने देर रात दुकान को निशाना बनाया और अब पुलस पूरे मामले की जाच में चुटी है बतादे की इंद्रा नगर थाना शेत्र के ज्वेलर्स की दुकान में ये चोरी का मामला सामने आया है जहां पे पंद्र लाख की चोरी की गई है 15 लाग की चोरी की गई है शुगा मौच और आहे पे दुकान है बतादे कि ये शुभ ज्वैलर्स की शॉप है जहांपे कल देल रात चोरों ने अपना निशाना बनाया वही दुकान के मालिक का कहना है कि चोरों ने 15 लाग के ज्वैलरी चुराई है और अब फिलहाल पुलिस पूरे मामली की चार्च कर रही है और शक के आधार पर कारवाई कर रही है इसे पर आगी जानकारी देने के लिए हमारे समवादा तो वैस हमारे साथ जोड़ चुके है वैस क्या कुछ पूरा मामला है बताया चाहरा है कि जोलरी शॉप से 15 लाग की चोरी हो गई पूरा मामला तरीके से बात सामड़े निकल कर आ रही है यह य satisfrap पर 15 लाग की जो चोरी है और तमाम पूलिस आला अधिकारी है वह तमाम लोग लगे में जुटे में जिस तरीके से तिन पिहारे लखनौ शहर में चोरी की घटना को अंजाम देकर चोर निकल जाते हैं उसका पता है तो जिस तरीके से उस सवालिया निशान भी खड़े हो रहे हैं जे बिलकुल वैस और एक तरफ जहां ये दावी किये चारे की सुरक्षा क पुलस चपप चपप पे नज़ा रखी ऐसे में लगनओ में ऐसी बारदाते दिन बदिन बढ़ती जा रही है क्या कहना इसके बारे में देखिए बिल्कुल आपको बता देगा बिल्कुल सही आपका सवाल लेके लगनओ के इंद्रा नगर में यह जो जली शौप की दुगान पर चोरी हुई है यह 15 लाग उपए की और जो घटनाय है वो बड़ती जा रही है यह बिल्कुल सही है इस पर नौर्ट रोन की जो पुलिस है इसको संग्यान में लेना चाहिए क्योंकि जिस तरीके से जो घटनाय हो रही है वो घटनाय पुलिस पर सवालिया निशान कड़ा क करके सोगा मों चोराय के पास की घटनाय है और यह जो एरिया है यह मतलब शहर के बीचम भीच का एरिया है और यहां पर इस तरीके की घटना जो है वो बहुत निंदनी है और सवालिया निशान कड़ा कर रही है जी बिल्कुल जी वैस आपका बहुत बहुत धन्यवाद तो लखनव के इंद्रानगर इलाके में दिन दोहाड़े बता दे कि चोरों ने एक जोलिश आपको अपना निशाना बनाया और पर